ये कहानी है shamshera की।
और ये है उसी घिसी पिटी कहानी का रिव्यू।
कोई नई बात बता खजूरी, ये बात तो बचपन से सुन के जवान हुआ हूं मैं।
तो नई बात भी बता देता हूं, South जैसी फिल्म बनाने के प्रेशर में बॉलीवुड ने South की फिल्म का ही कॉपी-पेस्ट वर्जन बना दिया है। यह है shamshera का रिव्यू, और अगर आपने बाहुबली और केजीएफ देखी है तो इस फिल्म की कहानी देखकर आप बस यही कहोगे।
दोनों अलग अलग होते हैं क्या?
एक बात जो मुझे आज तक समझ नहीं आई वो ये है कि जब आपकी फिल्म में अच्छा बीजीएम है तो जबरदस्ती गाने ठूसना किस बात की मजबूरी है भाई?
अरे बाप रे, ये तो धोती खोल रहा है।
बिना बात को घुमाए बोला जाए तो यशराज फिल्म्स की shamshera एक एवरेज फिल्म है जिसमें hero Ranbir Kapoor, heroine Vaani Kapoor, villain Sanjay Dutt और डायरेक्टर करण मल्होत्रा ने मेहनत तो पूरी करी है, लेकिन बिना बात के बोरिंग गानों को ठूसना और 2 घंटे 40 मिनट की इस फिल्म का खिंचा हुआ स्क्रीन प्ले shamshera पर पानी फेरा कर देता है। तो सबसे पहले बात करते हैं फिल्म की कहानी की। एक जाति है खमेरा, जिस पर सदियों से बहुत जुल्म ढाए गए हैं। shamshera उस खमेरा जाति का सरदार है जो अपनी जाति के लोगों के लिए अमीर लोगों का सोना चुराता है। मुगलों के बाद जब अंग्रेजों ने इंडिया पर कब्जा किया तो धोखे से अंग्रेजों और अंग्रेजों के जमाने के जेलर संजय दत्त ने इस पूरी जाति को एक किले में बंदी बना लिया। अब कैसे इस किले से shamshera निकलता है, कैसे वो बदला लेता है और कैसे अपनी पूरी जाति को उस किले से आजाद करा पाता है, ये जानने के लिए तो आपको बाहुबली देखनी पड़ेगी। ओ सॉरी, केजीएफ देखनी पड़ेगी। ओ यार क्या लिख दिया है यार, shamshera देखनी होगी भाई।
कैसा लगा मेरा मजाक?
तो प्रेडिक्टेबल कहानी को साइड में रखकर अब बात करते हैं फिल्म में देखने लायक क्या है। सबसे पहली चीज जो shamshera में देखने लायक है वो है फिल्म की सिनेमेटोग्राफी। फिल्म में चाहे पुराने जमाने का किला हो या हो रेगिस्तान में दौड़ते घोड़े, पीरियड फिल्म की फील में कैमरा वर्क नहीं डालता कोई रोड़े। फिल्म में एक्टिंग डिपार्टमेंट से भी आपको कोई भी शिकायत नहीं होगी, चाहे Ranbir Kapoor का डबल रोल हो, संजय दत्त का तिलक लगाकर विलेन वाला रोल हो या वानी कपूर का कमर मटकाकर हीरोइन वाला रोल हो, सभी लीड एक्टर्स ने बढ़िया काम किया है। इसके अलावा फिल्म में सौरभ शुक्ला का भी बढ़िया रोल है और डायरेक्टर करण मल्होत्रा ने भी फिल्म को ग्रैंड बनाने में कोई कमी नहीं छोड़ी है।
तेरी माँ का मुकुट।
फिल्म के डायलॉग्स लिखे हैं पीयूष मिश्रा ने, तो डायलॉग बाजी में कविता भी है और मजा भी है, पर फिर भी फिल्म देखने के बाद आपको जो पूरा टेस्ट नहीं आता उसकी वजह है फिल्म का खिंचा हुआ स्क्रीन प्ले।
नहीं, मुझे मजाक नहीं उड़वाना अपनी चीज का।
मजाक नहीं उड़ा रहा, पर इंटरवल से 20 मिनट पहले एक सीन आता है जब आपको लगता है कि इंटरवल आ गया, और इंटरवल के ठीक बाद एक गाना आता है जो आपको फील देता है कि इंटरवल अभी भी चल रहा है। shamshera जिस पेस के साथ शुरू होती है उस पेस के साथ पूरे 2 घंटे 40 मिनट नहीं चल पाती। फिल्म में काफी मोमेंट्स हैं जब आपको लगेगा कि यार बढ़िया फिल्म बनाई है, और फिर बीच-बीच में आपको स्टोरी राइटर के लिए लगेगा कि पर एक बात की तारीफ करनी होगी कि फिल्म shamshera में एक्शन ओवर द टॉप नहीं है।
क्या कर रहा है यार तू?
किसी भी सीन में रणबीर ने एक किक में बाइक या घोड़े को नहीं उछाल दिया, और संजय दत्त के साथ फाइटिंग सीन्स में भी कुछ ऐसा नहीं है जिसे देखकर आप कहो।
आप जो बोल रहे हो बहस के लिए, सुनने के लिए अच्छा है, लेकिन प्रैक्टिकल नहीं है।
तो फिल्म shamshera के बारे में कट गया का फाइनल वर्डिक्ट क्या है? फाइनल वर्डिक्ट है कि बॉलीवुड ने इस बार South जैसी फिल्म बनाने की जो मेहनत और कोशिश की है वो कई मायनों में कामयाब होने के बावजूद भी स्टोरी और screenplay की वजह से मात खा जाती है। अब अगर मैं ये कहूंगा कि ranbir kapoor के फैंस को यह फिल्म बहुत पसंद आएगी तो इससे घटिया डायलॉग तो भाई हो ही नहीं सकता, क्योंकि भाई जो फैन है उसे तो उनकी बॉम्बे वेलवेट भी पसंद आ जाएगी। तो अगर आप खिंची हुई स्टोरी को कह सकते हो कि तो आप इस फिल्म को देखने जरूर जा सकते हो।
सह लेंगे थोड़ा सा।
लेकिन अगर आपको लगा था कि shamshera से बॉलीवुड धो देगा सारे पाप और इस फिल्म से निकलकर आएगा मसाला फिल्मों का बाप, तो दोस्त कट गया है आपका। कट गया की तरफ से फिल्म shamshera को टू एंड हाफ स्टार्स। कि 4 साल बाद भी जो पुरानी स्टोरी लाने का पाप बॉलीवुड ने किया है, आधा स्टार मैंने उसी के लिए काटा है। बाकी अगर आपने ये फिल्म ऑलरेडी देख ली हो तो आपको ये फिल्म कैसी लगी ये आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। आपको ये हमारा कट गया रिव्यू कैसा लगा ये भी बिना गाली दिए नीचे कमेंट सेक्शन में लिखकर आप बता सकते हो। मेरा नाम है Chayan Rastogi, मुझे इंस्टाग्राम पर आप at the rate Chayan Rastogi पर फॉलो कर लीजिए। बाकी कट गया रिव्यू के लिए आप Uncut को सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर फॉलो करते रहो ना यार। फिल्म एंटरटेनिंग नहीं हुई तो हम रिव्यू से एंटरटेन कर देंगे। प्यार बनाए रखिए।